नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम बहुत ही ज़रूरी दो चीज़ों के बारे में बात करेंगे। फरवरी के लास्ट में और मार्च में हमें ये काम अपने प्लांट्स में ज़रूर करने चाहिए। एक तो हमारे प्लांट्स में इस टाइम पर कीड़ा बहुत ज़्यादा लगता है, तो हमें बहुत ज़्यादा ध्यान देने की ज़रूरत है। अगर हमें जितने भी हमारे परमानेंट प्लांट्स हैं उन सभी पर अच्छे से अपने प्लांट्स पर सभी पर स्प्रे करना है। कोई भी अच्छा पेस्टिसाइड आप घर पे बना लीजिए। ये bio enzyme है, ये मिर्च और लहसुन का bio enzyme है। मैंने लगभग चार महीने पहले ये तीन चार तरह के bio enzyme बनाए थे, बहुत ही अच्छे बने और देखिए कितने साफ़ ये बिल्कुल बन गए हैं। बनने के बाद बिल्कुल क्लियर हो जाता है इनका जो कलर है, आप देखिए बिल्कुल एकदम साफ़ दिख रहा है। और इसको मैं यूज़ भी कर चुकी हूँ, बहुत ही बढ़िया इसका रिज़ल्ट है। तो आप bio enzyme बिल्कुल फ्री में अपने घर पर बना के रख सकते हैं। फर्टिलाइज़र के रूप में भी इस्तेमाल कर सकते हैं, जैसे कि नींबू का बनाया है मैंने तो उसको फर्टिलाइज़र में ज़्यादा यूज़ करती हूँ। और ये मिर्च और लहसुन वाला इसको कीड़े भगाने के लिए आप यूज़ कर सकते हैं। अच्छा कीटनाशक है ये। और आप इसकी लगभग एक लीटर में पाँच से दस एम एल डालिए और अपने प्लांट्स पर स्प्रे कर दीजिए। बहुत ही बढ़िया इसके रिज़ल्ट मिलेंगे, तुरंत ही कीड़े साफ़ हो जाते हैं। और रेगुलर इसको हम हर तीसरे दिन हर तीसरे दिन अपने प्लांट्स पर यूज़ कर सकते हैं, तो फिर हमारे प्लांट्स पर कीड़े बिल्कुल भी नहीं आते हैं। इस टाइम पर बहुत ज़रूरी है अपने सभी प्लांट्स पर स्प्रे करते रहना। अगला जो काम है वो है जितने भी हमारे परमानेंट प्लांट्स हैं उन सभी में आप वर्मी कंपोस्ट डालिए। वर्मी कंपोस्ट बहुत ही बढ़िया खाद है, उसका रिज़ल्ट बहुत अच्छा रहता है। डालने के बाद आप गुड़ाई ज़रूर करिए प्लांट्स में इस तरह से। गुड़ाई करने के बाद जो भी हमने खाद डाला है उसको मिट्टी में अच्छे से मिक्स कर दीजिए। पानी अगले दिन दीजिए। एक दिन इस तरह से बिल्कुल अच्छे से गुड़ाई करके खाद को मिट्टी में बिल्कुल मिक्स करके और फिर ऐसे ही छोड़ दीजिए और नेक्स्ट डे आप इसमें अच्छे से पानी दे दीजिए। पानी इतना ही दीजिए कि बिल्कुल ड्रेनेज होल तक पहुंच जाए, बाहर ज़्यादा ना निकले। तो आप देखेंगे कि आपके प्लांट्स पर अभी से ही बहुत अच्छे फूल आने स्टार्ट हो जाएंगे और प्लांट्स एकदम हरे भरे और सुंदर हो जाएंगे। मेरे जितने भी अब ये परमानेंट प्लांट्स हैं उन सभी पर फूल आने स्टार्ट हो गए हैं। बहुत अच्छा लग रहा है देखकर। ये छोटी-छोटी चीज़ें हैं जिनका ध्यान रखकर हम अपने प्लांट्स को कीड़ों से भी बचा सकते हैं और उन पर बहुत अच्छी ग्रोथ पा सकते हैं। दोस्तों ये छोटी सी चीज़ें आप अपने प्लांट्स में करिए और बहुत ही बढ़िया रिज़ल्ट आप अपने प्लांट्स पर पाइए। देखिए ये बिल्कुल फ्री में बन जाते हैं bio enzyme और बहुत ही बढ़िया इनका रिज़ल्ट रहता है। जो नींबू वाला मैंने बना रखा है उसको मैं फर्टिलाइज़र के रूप में यूज़ करती हूँ, बहुत अच्छे फूल आते हैं उसको यूज़ करने से। और ये मिर्च और लहसुन वाला बहुत अच्छा पेस्टिसाइड का काम करता है। तो लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दूँगी, आप वो वाला वीडियो देखिए और इनको बना लीजिए। तीन महीने में पूरी तरह से बन के तैयार हो जाते हैं। अभी फ़िलहाल अगर आपके पास नहीं है तो आप मिर्च और लहसुन को कूट कर पानी में डालकर छोड़ दीजिए चौबीस घंटे के लिए और उसको छान कर उसमें पानी मिक्स करके उससे भी आप स्प्रे कर सकते हैं। तो इस तरह से हम नेचुरली अपने प्लांट्स को कीड़ों से बचा सकते हैं और उनको फर्टिलाइज़र दे सकते हैं। तो दोस्तों आज का वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हूँ नेक्स्ट वीडियो में। Thank you very much, bye.